नमस्कार आप देख रहे हैं बॉक्स ओफिस ट्रेकर इस शुकरवार को बॉक्स ओफिस पर रिलीज भी दो बड़ी फिल्में एक अक्षे कुमार स्टार फिल्म मेशन मंगल तो दूसरी जौन अबराम स्टार फिल्म बाटला हाउस अभी हम बात करेंगे कि अपने पहले दिन इन दोनों ही फिल्मों ने बॉक्स ओफिस पर कितना कलेक्शन किया और ये आज कितना कलेक्शन कर सकती हैं पंदर अगस्त का फाइदा लेने के लिए ये दोनों ही फिल्में शुकरवार की बजाए गुरुवार पंदर अगस्त को रिलीज हुई इन दोना ही फिल्मों के लेकर दर्शकों में काफी क्रेज देखा जा रहा था और पहले सही काफी अटकले लगाई जा रही थी कि कौन सी फिल्म बाजी मारेगी और कितने अंतर से आगे रहेगी बॉक्स ओफिस पर हुई इस जंग में अक्षे कुमार के फिल्म मिशन मंगल विजेता साबित हुई है अपने पहले ही दिन इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर तूफान मचा दिया और उमीद से बढ़कर प्रदर्शन किया मिशन मंगल ने अपने पहले दिन 39 करोड 16 लाग का बड़ा कलेक्शन किया जो की बाटला हाउस के कलेक्शन के लगभग दोगोने के बराबर है गर्व की भावना से भर देने वाली इस फिल्म को दर्शकों ने खूब पसंद किया है ये फिल्म अक्षे कुमार की सबसे बड़ी उपनिंग लेने वाली फिल्म हिंदी फिल्म बन चुकी है और अक्षे की ये एक और 100 करोडी फिल्म साबित होने जारी है ये पक्का है आज इस फिल्म का बॉक्स ओफिस पर दूसरा दिन है शुक्रवार का कामकाजी दिन होने से कलेक्शन पर असर पढ़ना पका है लेकिन संभावना है कि आज भी ये 18 से 20 करोड के असपास का कलेक्शन कर लेगी इसके बाद शनिवार रईवार को इसका कलेक्शन फिर से 25 करोड के करीब रह सकता है इस तरह से इस फिल्म के पहले विकेड में ही 100 करोड के काफी करीब पहुँच जाने की संभावना है बात करें जोन अबराम की फिल्म बाटला हाउस की तो देश भक्ती के जजबे से भरी इस फिल्म को भी दर्शकों ने काफी पसंद किया है बाटला हाउस ने अपने पहले दिन 14 करोड 69 लाग का कलेक्शन किया है लेकिन सची घटना पर आधारित होने और कहानी का अंदाजा पहले सी होने का असर इस फिल्म के कलेक्शन पर पड़ा बाव जूदिस के जॉन अबरहम रवी किशन जैसे सितारों को देखने और खासतोर पर जॉन के एक्शन सीन बड़ी संख्या में फैंस को सिनेमा घरों तक खींच लाने में काम्याब रहे आगे भी ये सिल्सिला चलता रहने की पूरी संभावना है आज दूसरे दिन इस फिल्म के तस से 12 करोड के आसपास कलेक्शन करने की संभावना है इसके साथ भी वही शुकरवार के कामकाजी दिन का फैक्टर है पहले विकेंड में शनिवार नईवार को फिर से इसके कलेक्शन में बढ़ा उच्छाल आने की संभावना है फिर्स विकेंड में इसका कलेक्शन 50 करोड के आसपास रह सकता है फ्रेंट्स आपने इन दोनों फिल्मों में से किसे देखा है या फिर किसे देखने का प्लान कर रहे हैं कमेंट करके हमें भी जरूर बताए साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सबस्ट्राइब करना न भूलें